इस वीडियो को स्पॉंसर किया है iCare Phone ने इसकी मदद से आप सारा डेटा अपने आइफोन से अपने PC पे और PC से आइफोन पे कर सकते हो इसकी मदद से आप मैनेज कर सकते हो अपने सारे वीडियो, ओडियो, आइफोन के ऊपर और इसकी आप कर सकते हो पैकप एन रिस्टोर आपके आइफोन का सारा डेटा वन क्लिक से आप कर सकते हो बैकप जो भी आपको डेटा बैकप करना है सिलेक कर लीजिए बैकप पे कर लीजे क्लिक और सारा डेटा आपके PC पे हो जाएगा बैकप iCare phone पे आपको मिलता है 30% का discount अगर आप इस्तमाल करते हो ये coupon code लिंक नीचे description box में है चेक आउट जरूर कीजिए हाई दोस्तों असलाब अलेकूम कैसे आप लोग मेरा नपील है PUBG लड़का इंडिया का 17 साल का उसने अपने घरवालों के जो पैसे थे बैंक में जमा जो उसके फादर के medical expenses के लिए थे उसमें से 16 लाख रुपए PUBG में उड़ा दिये किस तरीके से उड़ाए कोई वो छोटा बच्चा तो था नहीं 17 साल का था लेकिन उसको वो गेम के अंदर इतनी जादा लग चुकी थी चीज़े खरीदने की अलग-अलग कपड़े खरीदने की अलग-अलग चीज़े खरीदने की कि उसने वहाँ पे शॉपिंग करता रहा और और पीरियोड अफ टाइम शायद हो सकता है अगर आपके घर में बच्चे है या बच्चे नहीं है या आपके हाथ से भी यह चीज़ हो सकती है और अगर आप एक आईफोन उसर हो तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉरन है Android वालों का पैसा गया और इमेज़िडल अगर उन्हें गूगल के पास रीफंट दाला तो वहाँ पे पॉलिसी जो है Google का Play Store के अंदर जाधा फ्लेक्सिबल है Apple के App Store में इतना जल्दी और इतने आसानी से पैसे आपको वापन नहीं होते है तो अगर खास तोर पर आगर आप ये रीजन देते हो कि बच्चे ने पर्चेस कर लिया तो बिल्कुल भी Apple आपका पैसा रिटन नहीं देने वाला है क्योंकि जिमिदारी आपकी है तो यहां पर मैं आपको कुछ ऐसे सेटिंग्स बताऊंगा आइफोन के ये पैमिन सेटिंग्स है और इसको अगर आप नहीं करते हो तो आपको भी ऐसे लाको रुपे की चपद लग सकती है और मुझे भी कई हजारों रुपे की चपद लग चुकी है क्यों ऐसा हुआ, क्योंकि मैं बहुत सरे आइफोन है सब में मेरा में अपल आइडी में डाला हुआ है घर में बच्चे है, कोई उठाता है, कोई भी चीज़ करता है तो मुझे भी नुकसान हो चुका और मैं भी जो ये सबख है सीख चुका हूँ तो payment method को remove कर दीजे अपने phone से payment method को किस तरीके से remove करना है सबसे पहले जाना है आपको अपके phone के settings के अंदर settings में जाना है आपको Apple ID के अंदर जो आपका नाम लिखा है वहाँ पे होता है आपका Apple ID उसके अंदर जाईए उसके बाद payments and shipping पे जाईए उसके बाद आपको नजर आएगा आपका payment method और remove payment method पे click करके उसको remove कर दीजे अभी दोस्तों एक बाद का ध्यान रखिए ज़रूरी नहीं कि आप इस तरीके से अगर remove payment method करेंगे तो आपका payment method remove हो जाएगा इस नौन नेसरी क्योंकि अगर आपने कोई भी subscription ले रखा है चाहे वो iCloud का subscription क्यों न हो या फिर कोई भी ऐसा application जहाँ पे आपने उसको subscribe करके रखा है जहाँ पे हर साल वो build करता है आपको या हर महीने करता है आप अपना payment method नहीं निकाल सकते जब तक कि आपने कोई दूसरा payment method वहाँ पे add करके नहीं रखा है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा इसके लिए आपको जाकर check करना पड़ेगा कि कौन से applications को या कि services को आपने subscribe करके रखा है उसके लिए आपको जाना पड़ेगा आपके phone के settings के अंदर और settings के अंदर आपको वहाँ पे नज़र आएगा आपका Apple ID वहाँ पे Apple ID पे टाप कीजिए वहाँ पे नज़र आएगा आपको subscription और यहाँ पे नीचे आपको नज़र आएगे आपके सारे subscription अगर इसमें से कोई भी subscription आपको cancel करना है unsubscribe करना है तो उसको open कीजिए और cancel subscription पे प्लिक कीजिए उसके बाद आप अपना payment method जो है अपने Apple ID से remove कर पाएंगे तो अगर आपने subscribe नहीं करके रखा है तो payment method remove करके किए सबसे safest method वही है अगर आपने subscribe करके रखा है और payment method आपको रखना पड़ रहा है आप उसको नहीं निकास सकते जैसे मैं तो आपको आगे क्या करना है आईए बताता हूँ अब आपको चले जाना है दोस्तों settings के अंदर settings में आपको जाना है आपके Apple ID के अंदर फिर से फिर वहाँ पे आपको नजर आएगा iTunes and App Store iTunes and App Store के अंदर आपको नजर आएगा touch ID is enabled for all purchases अब यह जो touch ID is enabled for all purchases है यह काफी जो है खतरनाक हो सकता है touch ID हो या face ID हो suppose आपने कोई game download किया उस time पर आपको अच्छा लगता है App Store से touch ID लगा दिया face ID लगा दिया payment authenticate होगी भले वो paid नहीं हो फिर भी वहाँ पे payment authenticate होती है और वहाँ पे जो है आपका free application भी download हो जाता है free of course भरी लेकिन जब आप उसके in-app purchase कहीं गलती से click करते हो और वहाँ पे instantly आ जाता है कि आपको touch ID लगाना है payment के लिए face ID लगाना है और अगर आप वो चीज़ कर देते हो तो आपके जरीय से भी अच्छा खासा amount आपके bank account में से deduct हो सकता है और बच्चों के साथ तो यह होई सकता है तो इसको किस तरीके से हम रोक सकते है आईए आपको बताता हूँ अब आपको चले जाना है दोस्तो आपके phone के settings के अंदर settings में आपको नजर आएगा face ID and passcode या फिर touch ID and passcode इस पे type कर लीजिए अपना passcode एंटर कर लीजिए उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है turn off iTunes and App Store के उपर ये करने के बाद दोस्तो फिर से आप settings में Apple ID के अंदर चले आईए iTunes and App Store में चले आईए और यहाँ पे आपको नजर आएगा जो touch ID is enabled for all purchases था वो यहाँ से हट चुका है अब touch ID is enabled for all purchases तो यहाँ से हड गया लेकिन इसके बाद भी एक और setting होती है जहाँ पर अगर आप manually password एंटर करते हो कोई भी application download करने के लिए या फिर कोई भी purchase अगर आप करते हो application तो उसके बावजूद आपका बच्चा या आपके घर का कोई member या आप खुद भी accidentally कोई भी paid service या कोई भी paid कपड़े या कुछ भी चीज जो है download कर सकते हैं अपने पैसे गवा सकते हैं इसको कैसे रुकना है आईए ये भी बताता हूँ मैं इसके लिए आपको settings में जाना है Apple ID में iTunes and App Store के अंदर और iTunes and App Store के अंदर अभी आपको नजर आएगा password settings password settings पे आपको tap करना है यहाँ पे आपको दो option नजर आएगे always require या require after 15 minutes तो इसको हमेशा always require पे रख दीजिए अगर आप required after 15 minutes पे रखेंगे तो 15 minute के अंदर अगर कोई भी purchase में करता है तो automatically पैसा deduct हो जाएगा और required password for free purchase का भी option है ये required password for free purchases भी important है अगर आप नहीं चाते कि आपका घर का कोई भी member जो है बिना password एंटर किये कोई भी application आपके phone में download कर ले अब यहाँ पे जो चीज़ मैंने आपको बताया कि require password immediately या फिर after 15 minutes अगर आप after 15 minutes पे रखते हो और अगर आपने कोई application डाउनलोड किया तो 15 minutes के अंदर अगर कोई गलती से भी आप purchase कर लेते हो या घर का कोई बच्चा कर लेता है तो आपके पैसे automatically deduct हो जाएंगे और फिर आप refund लेने में भी आपको बहुत problem होगी तो दोस्तों यह थे कुछ बहुत ही simple steps जिसकी मदद से आप अपने iPhone को safe रख सकते हो और अपने bank account को भी safe रख सकते हो क्योंकि जितने भी companies है जितने भी services है वो better है आपका पैसा लेने के लिए अगर आप सामने से जाके उनको पैसा देते हो तो वो बिलकुल भी यह मौका नहीं छोड़ने वाले तो यह सब steps फॉलो कीजिए दोस्तों और आपके जो भी iPhone users है जान पैचान वाले उन सब को ये वीडियो शेर कीजिए ताके किसी का भी इस तरीके का नुकसा नहीं हो मैं भी ये news देखके शौक हो गया तो सोचा क्यों ना आपके लिए वीडियो बनाऊं ताके आप लोग भी safe रहे, secure रहे दोस्तों एक और बात बताना चाहता हूँ मैं आपको आजकल मैं अपने जो ये वीडियोज है YouTube वाले ये Facebook पे भी दार रहा हूँ क्योंकि कोई platform का भरोसा नहीं है अगर आप मुझे वहाँ पे follow करेंगे मेरे page को वहाँ पे like करेंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी वहाँ पे भी मुझे आपके support की जरूरत है यहाँ पे मेरा Facebook का ID आपको नजर आ रहा है इसको बस Facebook में जाके search कीजिए नीचे description box में link है उस पर जाके tap करके मुझे Facebook पे मेरे page पे जरूर मिलिए उमीद करता हो दोस्तों आपको आज का वीडियो पसना होगा पसना को जिसको like and share जरू कीजिए और मेरे इस चैनल को subscribe जो कीजिए गुडबाई